हेलो दोस्तों, नमस्कार सभी को। चलिए हम लोग देखेंगे आज काफ़ी इम्पोर्टेंट प्राचीन इतिहास में वैदिक काल से संबंधित जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं SSC CGL CPO CHSL MTS है ना, तो ये सारे क्वेश्चन को कलेक्शन है जो कि वैदिक काल से संबंधित है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस है, that is very important for all competitive exam, जिसमें जी के जी से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो देखिए पहला प्रश्न पूछा गया था, है ना, और इम्पोर्टेंट है, पूछे जाने की संभावना भी है कि आर्य पूर्व आर्यों के साथ अपने संघर्षों में सफल हुए क्योंकि वे घोड़े द्वारा संचालित रथों का उपयोग करते थे, जिसके कारण वे सफल हुए, विजय हुए, है ना। नेक्स्ट है आर्य जनजातियों की सबसे प्रारंभिक बस्तियाँ कहाँ थी? तो आर्य जनजाति की सबसे जो प्रारंभिक बस्तियाँ कहाँ पर थी? तो वह था सप्त सिंधु में, ठीक है ना। भारत में ये दो बार प्रश्न पूछा गया है ना, दो बार रिपीटेड किया गया है एसएससी में। भारत में वैदिक सभ्यता, है ना, किस नदी के किनारे फली फूली थी? तो सरस्वती नदी के किनारे फली फूली थी, है ना, वैदिक सभ्यता, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न है फोर, वैदिक युग में एक चरण में राजा को गोपति कहा जाता था, जिसका अर्थ क्या होता है? तो जिसका जो अर्थ होता है, मीनिंग जो है वह है मवेशियों का स्वामी, है ना। तो गोपति that means मवेशियों का स्वामी। नेक्स्ट है रावी नदी का ऋग्वैदिक नाम क्या था? तो रावी नदी का ऋग्वैदिक नाम था वह परुष्णी था। क्या था? परुष्णी, ठीक है ना। नेक्स्ट है तुंगभद्रा नदी का प्राचीन नाम क्या था? तो तुंगभद्रा नदी का प्राचीन नाम था वह पंपा। क्या था? पंपा था, ठीक है ना। नेक्स्ट है प्राचीन भारत में किस विवाह को वैध नहीं माना जाता था? तो प्राचीन भारत में किस विवाह को वैध नहीं माना जाता था? तो यह गर्दभ विवाह को, गर्दभ विवाह को, ठीक है ना। वैदिक आर्यों का मुख्य भोजन क्या था? तो दूध और दूध से बने हुए जो पदार्थ खाने वाले होते थे वे वहाँ का मुख्य भोजन था, मुख्य आहार था, ठीक है ना, वैदिक आर्यों का। नेक्स्ट प्रश्न है कि आयु के आरोही क्रम में आर्य समाज में मनुष्यों के जीवन के कौन से चरण है? तो ब्रह्मचर्य है, गृहस्थ है, वो वानप्रस्थ है और संन्यास है। या आयु टू यानी एज अकॉर्डिंग टू ये अरेंज है, है ना। नेक्स्ट है प्राचीन भारतीय दर्शन के अनुसार पुरुषार्थ या जीवन के चार उद्देश्य क्या है? तो जो चार उद्देश्य है, चार पर्पस है ना, वह है पहला धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति, है ना। नेक्स्ट है प्रश्न ये भी पूछा हुआ है कि वैदिक काल में महत्वपूर्ण देवताओं के सही समूह कौन सा था? तो अग्नि, इंद्र और सोम, अग्नि, इंद्र और सोम, अग्नि, इंद्र और सोम, ठीक है ना। वेदांत नहीं है तो वह है ना पूर्व मीमांसा वह नहीं है, ठीक है ना। वेद, उपनिषद, पुराण और धर्मसूत्र सभी किस भाषा में लिखे गए, ठीक है ना, तो संस्कृत भाषा में लिखे गए, ठीक है ना।
सूरदास ने अपने लेखक में किस भाषा का प्रयोग किया? तो वह ब्रज भाषा का प्रयोग किया, उपयोग किया, इस्तेमाल किया, ठीक है ना। सूरदास ने अपने लेखक में, है ना, किस भाषा का प्रयोग किए थे? तो ब्रज भाषा का। आर्यों द्वारा किस शिल्प कौशल का अभ्यास नहीं किया गया था? तो वह लोहार का प्रयोग नहीं किया गया था। किस ऋषि के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने दक्षिण भारत का आर्यकर किया था? तो वह अगस्त्य ऋषि के बारे में यह बताया जाता है। नेक्स्ट है, जनजातीय मुखिया के चुनाव में सामान्यतः कौन सी जनजाति सभ्य सभाएँ सम्मिलित होती थी? तो वह समिति। वैदिक भजनों या मंत्रों के संग्रह को संहिता के रूप में जाना जाता है, ठीक है ना। भारत की जाति व्यवस्था किसके लिए बनाई गई थी? तो श्रम का व्यवसायिक विभाजन के लिए बनाया गया था, ठीक है ना। प्राचीन भारत में लोगों को कितने वर्णों में विभाजित किया गया था? तो चार वर्णों में विभाजित किया गया था। चार ज्ञात वर्णों में कौन सा वर्ण प्रथम स्थान पर था? तो ब्राह्मण वर्ण जो था फर्स्ट स्थान पे था, प्रथम स्थान पे था। नेक्स्ट ट्वेंटी टू प्रश्न है, वैदिक लोगों द्वारा सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया गया था? तो वह तांबा का प्रयोग किया था, है ना। सब सर्वप्रथम किस सर्वप्रथम किसका प्रयोग किया था, किस धातु का? तो तांबा का। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन प्रश्न है, खाली स्थान फसल के दो, है ना, फसल के बारे में वैदिक के लोगों को पता नहीं था, तो जौ और तंबाकू के बारे में पता नहीं था। ये दो दो बार रिपीट प्रश्न किया गया है ना। वैदिक काल में राजा लोगों में लोगों से जो कर वसूल करते थे उसे बलि कहते थे, है ना। वेद शब्द का क्या अर्थ है, क्या मीनिंग है? तो वेद दैट मीन्स नॉलेज, ज्ञान, है ना। तो वेद शब्द का ज्ञान अर्थ है। यज्ञ के सूत्र किस वेद में है? तो यजुर्वेद में, है ना। यज्ञ जो है दिया गया है यह यजुर्वेद में दिया है ना। सामवेद में संगीत वगैरह है ना। तो यज्ञ का जो सूत्र है वो किस वेद से संबंधित है, रिलेटेड है? तो यजुर्वेद से। ये तीन बार प्रश्न पूछा गया, तीन बार रिपीट किया गया ना टीसीएस में, एसएससी में, ठीक है ना। भारतीय संगीत की उत्पत्ति का पता किस वैदिक संहिता से लगाया जा सकता है? तो वह लगाया जाता है सामवेद में, है ना। तो संगीत की उत्पत्ति संगीत से रिलेटेड वैदिक सभ्यता व संगीत से, है ना। और चारों वेदों में सबसे जो प्राचीन वेद है वह ऋग्वेद है। कौन है? ऋग्वेद है। ये भी प्रश्न तीन बार पूछा गया है ना। कौन सा वेद प्रारंभिक वैदिक युग की सभ्यता के बारे में जानकारी रखती है? तो प्रारंभिक कहिए, प्राचीन कहिए, ओवरऑल सब आपका ऋग्वेद ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, रुद्र शब्द का प्रारंभिक स्रोत किस वेद को कहा जाता है? तो ऋग्वेद को कहा जाता है, ठीक है ना। ऋग्वेद में सबसे प्रमुख देवता कौन है? तो ये इंद्र है। कौन है? इंद्र है। ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूरी तरह से सोम को समर्पित है? तो वह नवम मंडल सोम को समर्पित है, ठीक है ना। मनुस्मृति जिस विषय में, जिस विषय से संबंधित है वह किससे संबंधित है? तो वह कानून से संबंधित है, ठीक है ना। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है उपनिषद। उपनिषद खाली स्थान। उपनिषद हिंदू दर्शन का स्रोत है, है ना। उपनिषद शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो उपनिषद शब्द का जो शाब्दिक अर्थ है वह श्रद्धापूर्वक पास बैठना, इसका अर्थ है, इसका शब्द है, है ना। सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? तो मुंडक उपनिषद से, ये भी प्रश्न पूछा हुआ है ना। वैदिक गणित का सबसे महत्वपूर्ण पाठ क्या है? तो वह सुलवा सूत्र है, सुलवा सूत्र है, ठीक है ना। उपनिषद को वेदों, उपनिषद को वेदांत भी कहा जाता है, ठीक है ना। उपनिषद को क्या कहा जाता है? वेदांत भी कहा जाता है। नेक्स्ट है वेदांगों, वेदांगों की कुल संख्या कितनी है? तो छः है। वेदांगों के संदर्भ में कल्प अनुष्ठान को दर्शाता है, ठीक है ना। किस वैदिक ग्रंथ में पहली बार पूर्वी और पश्चिमी समुद्रों का उल्लेखन मिलता है? तो वह शतपथ ब्राह्मण में, शतपथ ब्राह्मण में। कौन सा वेद वेदयंत्री का हिस्सा नहीं है? तो अर्थवेद नहीं है। किस वेद में जादुई माया और मंत्र दिए गए हैं? तो वह अर्थवेद में, ठीक है ना। नचिकेता और यम किस बीच, है ना, प्रसिद्ध संवाद का उल्लेखन किस उपनिषद में मिलता है? तो वह कठोपनिषद में, है ना। नेक्स्ट है हिंदू पौराणिक कथाओं के संदर्भ में कौन सा भगवान विष्णु के दस अवतारों में से एक नहीं है? तो वह गरुड़। नेक्स्ट है वैशेषिक दर्शन, दर्शन के प्रतिपादक कौन है? तो वह है कनाद, ठीक है, कनाद। तोलकापियार खाली स्थान भाषा के एक प्रसिद्ध प्राचीन व्याकरणविद है, तो यह तमिल की ना, तमिल की है, पूछा हुआ है, ठीक है। सांख्य दर्शन शास्त्र, दर्शन दर्शन शास्त्र स्कूल की स्थापना कपिल द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? कपिल द्वारा। कामसूत्र मूल रूप से तीसरा शाब्दिक शताब्दी में भारतीय ऋण वात्स्यायन द्वारा संकल्पित किया गया था, जो उत्तरी भारत में रहते थे, ठीक है ना। इंडोनेशिया में उस मंदिर का नाम बताइए जहां रामायण और महाभारत के दृश्यों को दर्शाया गया, तो वह है बोरोबुदुर, है ना, बोरोबुदुर, ठीक है, यहाँ पे दर्शाया गया था। वैदिक भारत में अश्वमेध अनुष्ठान किस जानवर का संबंधित है? तो वह घोड़ा से संबंधित है। तो I hope session अच्छा लगा होगा, तो आप लाइक कीजिएगा। Thank you so much for watching this session. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। जय हिंद।